Hey everyone, good morning. My name is Vishwadeep and I welcome you all on Unacademy Computer Science channel for unlimited learning. अगला जो हमारा DBMS का टॉपिक होगा वो होगा इंडेक्सिंग। बट इंडेक्सिंग से पहले हमें एक चीज सीखनी होगी कि किस तरीके से डेटाबेस के अंदर रिकॉर्ड्स जो हैं, जो डेटाबेस के रिकॉर्ड्स हैं वो डिस्क पे स्टोर होते हैं और उन्हें डिस्क पे स्टोर करने के लिए डिस्क की या ऑपरेटिंग सिस्टम की किन चीजों की हमें समझने की जरूरत होंगी। तो ये पहले हम आज समझेंगे मेमोरी स्ट्रक्चर क्या होता है, फिर स्टोरेज स्ट्रक्चर क्या होता है, फाइल स्टोरेज कैसे होती है डिस्क के अंदर डेटाबेस की, और उसके बाद फिर हम देखेंगे कि इंडेक्सिंग की जरूरत क्यों होती है और फिर इंडेक्सेस किस तरीके से डेटाबेस के स्टोर होते हैं डिस्क में और उन्हें एक्सेस कैसे किया जाता है। इन सारी चीजों के बारे में पहले हम बात करेंगे। आज बात करते हैं structure of storage and file storage in the disk के बारे में। बिफोर we start मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर देता हूं कि मैं कौन हूं। मैं इस चैनल पे एज अ चैनल लीड काम करता हूं और अनअकैडमी platform पे एज अ प्लस एजुकेटर काम करता हूं। मेरा नाम विश्वदीप है और आ, आप सब लोगों के लिए lectures plus career guidance plus mentorship की कोशिश करता हूं आप लोगों तक पहुंचे, ताकि आप लोगों को जिस चीज की तलाश हो वो चीज आपकी यहां इस चैनल के थ्रू मिल जाए। इसके अलावा, इस चैनल के अलावा आपके बहुत सारे अच्छे सेशंस अनअकैडमी platform पे भी हैं जो आपको करियर से रिलेटेड प्लस आपके कंटेंट से रिलेटेड काफी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दे सकते हैं। उसके लिए आपको सिर्फ अपना अकाउंट बनाना है फ्री वाला अनअकैडमी platform पे gate CSIT category में। फिर मेरी प्रोफाइल पे जाइएगा और मेरी प्रोफाइल के अंदर Special Classes सेक्शन को देखिएगा। सारी फ्री क्लासेस है, कोई पैसा आपको देना नहीं है। इस लिंक के थ्रू भी आप प्रीवियसली टेकन Special Classes देख सकते हैं। ये Special Classes आप लाइव भी अटेंड कर सकते हो, जहां पे आप मुझसे लाइव इंटरैक्ट कर सकते हो। करंटली यूट्यूब पे और अनअकैडमी platform पे सबसे बड़े डिफरेंसेस जो हैं वो दो हैं। एक तो यहाँ पे आप लोगों को इंटरैक्टिविटी उतनी मिलती नहीं है क्योंकि डिले आता है because of the YouTube third party platform, और दूसरी चीज जो है वो है आपके आ, इंटरैक्शन। इंटरैक्शन किस तरीके से आप यहाँ पे कर सकते हो, आप सिर्फ चैट्स बैक्स भेज सकते हो अनअकैडमी platform पे। हम पोल के थ्रू आपसे इंटरैक्ट कर सकते हैं, पोल कंडक्ट करा सकते हैं, प्लस आप अपने प्रॉब्लम्स को थ्रू इमेजेस भी हम तक शेयर कर सकते हैं अनअकैडमी platform पे, और वो बहुत इंटरैक्टिव है, कोई लैग नहीं है वहां पे। माइक्रो सेकेंड्स के डिले हैं जो कि बहुत बहुत नॉमिनल हैं, तो आपको बिल्कुल तुरंत रिजल्ट मिलेगा कि कैसे किस तरीके से आप अपने you know interactivity को और अच्छे तरीके से अपनी लर्निंग में एम्बेड कर सकें।
एक बार जरूर देखिएगा ये क्लासेस। अगर आप लोगों ने ये डिसाइड किया है कि GATE के थ्रू आप अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात जो यहां समझने की है वो ये है कि gate computer science की वजह से आजकल बहुत अच्छे वाइड वेराइटी ऑफ ऑप्शंस आप लोगों के लिए ओपन है अपने करियर को बनाने के लिए, कि आप computer science GATE लिख के सिर्फ computer science में नहीं, सब्सिडरी जो फील्ड्स हैं like machine learning, artificial intelligence और web development plus web security plus visualisation, NLP, ऐसे बहुत सारे अलग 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 ब्रांचेस में मास्टर्स कर सकते हैं और एक अच्छा करियर ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं फ्यूचर के लिए। क्योंकि कहीं ना कहीं आपको जब बाहर जाके काम करना होगा तो एक डोमेन नॉलेज जो अपने मास्टर्स में आप सीख के जाएंगे उसका कहीं ना कहीं बहुत अच्छा इस्तेमाल करना पड़ेगा। बहुत मजा आएगा, बहुत मजा आएगा। एक बार एक बार आप लोग अगर ये समझ जाते हैं कि लॉन्ग टर्म में सिर्फ मनी ही नहीं काम आएगा या मनी ही नहीं देखना होगा, आपको लॉन्ग टर्म में ये देखना होगा कि जब हम किसी कंपनी के टॉप पे पहुंचेंगे तब वहां डिसीजन बनाने के लिए या डिसीजन मेकिंग के लिए हमें जो नॉलेज चाहिएगा एक डोमेन का, वो डोमेन नॉलेज हमें कैसे मिलेगा। अगर आप अभी से मास्टर्स में, अपने इंजीनियरिंग में और अभी से उस उस पर्टिकुलर डोमेन नॉलेज को एकदम पुख्ता, एकदम स्ट्रांग करके चलेंगे अपने फंडामेंटल्स को, तो आपकी लर्निंग तो डेफिनेटली कंपनी में होती रहेगी, बट आज से पांच साल या दस साल के बाद जो आपकी प्रोग्रेस होगी वो नॉर्मल वाली नहीं होगी, वो बहुत एक्सपोनेंशियल होगी। इसीलिए मैं अर्ज करता हूं स्टूडेंट्स को अच्छे कॉलेज से मास्टर्स करने का, बट उसके लिए सबसे पहले आपको अच्छा प्रिपरेशन चाहिए GATE का। स्टूडेंट्स को लगता है कि मैं पढ़ूंगा, समझ में आ गया है, ऑनलाइन सब कुछ अवेलेबल है, पढ़ लूंगा, प्रैक्टिस कर लूंगा थोड़ी और GATE में क्वेश्चन बन जाएगा। एक काम करो, आप लोग ना एक टेस्ट लिख के देखो उस सब्जेक्ट का जो सब्जेक्ट आप पढ़ चुके हो, जिसकी आपने प्रैक्टिस की है, और फिर मुझे बताओ कि क्या आपको अपनी उम्मीद के अनुसार उसमें मार्क्स आते हैं। अगर नहीं आते हैं तो क्या, क्यों? क्योंकि दो सबसे बड़े रीजन है यहां पे मार्क्स नहीं आने के। एक, जब आपने कोर्स सीखा था, ऑनलाइन समझना बहुत आसान है किसी भी कोर्स को, इनफैक्ट इस पर्टिकुलर platform पे हो या किसी भी platform पे हो, कोई भी टीचर अगर आपको ऑनलाइन आके पढ़ाते हैं तो इसका मतलब वो टीचर बहुत गजब हैं। वो टीचर गजब हैं इस मामले में कि आपको चीजें समझा दे और आपको खुश कर दे कि हाँ हाँ हमको सब समझ में आया। एक ऐसा स्टूडेंट जिसको कुछ भी नहीं आता है, अगर उसे ये बताया जाए कि आहा ये वाला टॉपिक ऐसा होता है ऐसा होता है, तो उसे बड़ी खुशी होगी। बट जो महान टीचर होते हैं ना, वो इस लेवल से ऊपर जाते हैं। आपको दो चीजें बताते हैं। पहली चीज कि समझ में आया या नहीं टॉपिक को, वो सेम टू सेम है, बट दूसरी चीज जो टॉपिक और उसके एनालिसिस आसपास की जाएगी, एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो आपको प्रैक्टिस कराए जाएंगे, एक ऐसा माहौल क्रिएट किया जाएगा, एक ऐसा कंटेंट का ऑर्गेनाइजेशन होगा जिससे आपको क्वेश्चन सॉल्व करने की एबिलिटी इंप्रूव हो। और ये एक ग्रेट टीचर की एबिलिटी होती है।
और यही चीज स्टूडेंट्स को शुरुआत में समझ नहीं आती है और जब तक समझ में आती है देर हो जाता है। मैं चाहता हूं कि आप लोग खुद से समझें इस बात को कि अगर हम खुद से प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी इंप्रूव नहीं कर सकते हैं तो ऑर्गेनाइज्ड कंटेंट की तरफ जाओ और ऐसे एजुकेटर्स की तरफ जाओ जो कि इंडस्ट्री के टॉप एजुकेटर्स हैं, जो आपको रियल में बताएंगे कि किसी टाइप के टॉपिक से क्वेश्चन कौन-कौन से बन सकते हैं। आपके पास अनअकैडमी platform पे ऐसे दो ऑप्शंस हैं टॉप एजुकेटर्स के साथ लर्न करने का, प्लस और आइकॉनिक। दोनों में आपको टॉप एजुकेटर्स की क्लासेस मिलेंगी, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम मिलेंगे, क्विजेस मिलेंगे, वीकेंड वाले डिजिटल नोट्स मिलेंगे, टेस्ट सीरीज अलग से मिलेगी जिसमें आपको टॉपिक वाइज, सब्जेक्ट वाइज और फुल लेंथ टेस्ट होंगे। और इसके अलावा आपको ये सब मिलेगा आइकॉनिक Subscription में। आइकॉनिक Subscription में सिर्फ ये एक्स्ट्रा है जो प्लस के Subscription में नहीं मिलेंगे, जिसमें कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्रिंटेड नोट्स जो आपके घर भेजे जाएंगे और one on one live mentorship program जिसमें एक कोच आपके साथ कनेक्टेड रहेंगे आपकी स्ट्रेटेजी बनवाने के लिए, स्टडी प्लानर बनवाने के लिए। वन ऑन वन बेसिस पे आपको प्लानिंग एंड स्ट्रेटेजी बनवा के देंगे आपकी पर्सनैलिटी और कैरेक्टरिस्टिक के अकॉर्डिंग। कोई भी Subscription जब आप सिलेक्ट करें तो आप वेरियस ड्यूरेशन के लिए ले सकते हैं, ये आपको सिलेक्ट करना है। बट याद रखिएगा, Subscription का मतलब सिर्फ कोर्स लर्न करना नहीं, Subscription का मतलब है कोर्स लर्न करना, रिवाइज करना, टीचर के साथ कनेक्टेड रहना जब तक कि सारी एग्जाम्स खत्म नहीं हो जाती। GATE के बाद इंटरव्यूज भी होंगे एमटेक एडमिशंस के लिए, हो सकता है अच्छे कॉलेज में जाने के लिए हमें एक इंटरव्यू भी देना पड़े लो रैंक के साथ में, और हो सकता है एमएस प्रोग्राम में एंटर होने के लिए हमें इंटरव्यूज देने पड़े। आईआईएससी बैंगलोर भी रिटन टेस्ट इंटरव्यू कंडक्ट कराते हैं अपने एडमिशंस के लिए, तो वहां तक भी आप अपना Subscription कैरी फॉरवर्ड करिएगा ताकि जो भी आप GATE के लिए सीखें वो आपके आगे भी काम आ जाए। ये कोड लगा लीजिएगा VDEEP10 ताकि आपको 10% का डिस्काउंट, मेरा पर्सनल गाइडेंस और मेरी पूरी टीम का सपोर्ट मिल पाए। अगर आप चाहते हैं कि आप मेरे पर्सनल गाइडेंस में पढ़ें तो आप ये Subscription कोड यूज कर सकते हैं। मेरे दो कोर्सेस स्टार्ट हो रहे हैं, एक नाइन्थ ऑफ नवंबर से gate 23 के लिए हो रहा है ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रैक्टिस कोर्स, और एक सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो रहा है gate 24-25 के लिए सी एंड डेटा स्ट्रक्चर। ये दोनों कोर्सेस अनअकैडमी प्लस पे ही होंगे। चलिए, और जिस टीम की मैं आपको बात कर रहा था वो ये है टीम जो सारे टॉप एजुकेटर्स से बनी हुई है। इसके अलावा और भी बहुत सारे टॉप एजुकेटर्स की क्लासेस अनअकैडमी platform पे आपको लाइव और रिकॉर्डेड मिलती रहेंगी। चलिए, आपको सिर्फ टेस्ट सीरीज लेना है तो आप आइकॉनिक अनअकैडमी लाइट Subscription भी ले सकते हैं और इसके लिए भी आप कोड लगा लीजिएगा सेम VDEEP10 ताकि आपको यहां भी 10% का डिस्काउंट मिल जाए, ओनली टेस्ट सीरीज। चलिए, रक्तिमा मौर्य जी पूछते हैं फ्री है? अनअकैडमी platform पे Special Classes फ्री है। Special Classes वाला जो सेक्शन है वो सब फ्री है, एक बार जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करें आज का session. Session में हम बात करेंगे कि स्टोरेज की स्कीम्स क्या-क्या होती हैं डेटाबेस की फाइल्स को स्टोर करने के लिए और कैसे मेमोरी स्ट्रक्चर काम करता है। बहुत बेसिक सा चैप्टर है, ऑपरेटिंग सिस्टम से कहीं ना कहीं कनेक्टेड है, क्योंकि जहां हम बात करते हैं कि कोई चीज आपको डिस्क पे स्टोर करनी है तो वहां पे निकल के आता है ऑपरेटिंग सिस्टम का एक टॉपिक जिसका नाम है file system. File system, file system क्या होता है उसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। पहले हम स्टार्ट करते हैं मेमोरी स्ट्रक्चर के बारे में। तो कंप्यूटर सिस्टम में हम दो टाइप की बेसिक मेन मेमोरी या दो टाइप की बेसिक मेमोरी स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस करते हैं, जो सीओए में हम डिस्कस भी करते हैं। एक होती है मेन मेमोरी जिसमें आते हैं रैम रोम। ये मेन मेमोरी कब काम आती है? जब हमें कोई भी प्रोग्राम रन करना होता है तब। और दूसरा आता है सेकेंडरी मेमोरी, जो परमानेंट स्टोरेज या लॉन्ग टर्म स्टोरेज के काम आती है, जिसमें हम हमारी डिस्क को रखते हैं। अब डिस्क जो है, ऐसा जरूरी नहीं कि आप मैग्नेटिक डिस्क ही रखें, आपके पास डिस्क मैग्नेटिक डिस्क हो सकती है, हो सकता है डिस्क जो है वो एसएसडी भी हो सकती है, सॉलिड स्टेट ड्राइव। तो कोई भी डिस्क है जो आपको परमानेंट स्टोरेज के लिए काम आती है। लाइक like, आप जब अपने मूवीज, अपने वीडियो लेक्चर्स, अपने लेक्चर नोट्स की पीडीएफ्स, डॉक्यूमेंट्स, ये सब कभी अपने हार्ड डिस्क पे स्टोर करने जाते हैं, दैट इज सेकेंडरी मेमोरी। क्यों जरूरी है? क्योंकि ये बड़ी साइज की होती है और इसमें हम परमानेंट स्टोर करते हैं किसी भी फाइल को, फोल्डर को, राइट, बनाते हैं। जी हाँ, मेन मेमोरी क्यों यूज होती है? मेन मेमोरी तब यूज होती है जब हम कोई प्रोग्राम रन करते हैं। जैसे कि आप मेरा अभी लेक्चर देख रहे हो तो इसका मतलब है कि आप यूट्यूब चला रहे हो। अब यूट्यूब आप या तो यूट्यूब की ऐप के थ्रू मुझे देखोगे किसी डिवाइस पे, या फिर आप मुझे वेब ब्राउजर में यूट्यूब ओपन करते हुए देख रहे हो। तो अगर आपके पास यूट्यूब ऐप चल रही है कंप्यूटर सिस्टम में या किसी भी मोबाइल फोन में या आईपैड पे या किसी भी टैबलेट में, या फिर वेब ब्राउजर चल रहा है, दोनों ही केस में आप एक प्रोग्राम रन कर रहे हो सीपीयू पे। ये प्रोग्राम रैम या रोम में रहता है जिसको सीपीयू उठाता रहता है। अगर आपने सीओ, सीओए पढ़ा है मुझसे तो ये मैंने पूरी डिटेल में पढ़ा है कि मेन मेमोरी का काम क्या होता है। अब देखो, इसको कनेक्ट करते हैं डेटाबेस से, इसको कनेक्ट करते हैं डेटाबेस से। ये रहा आपका सीपीयू, ठीक है, सीपीयू प्रोग्राम रन करता है। ये है आपके पास रैम या रोम, जो भी आप रैम समझे, मेन मेमोरी है ना, और यहां पे है आपके पास डिस्क, ठीक है। जब आप बोलते हैं कि मैंने एक डेटाबेस बना दिया, ऑलरेडी क्रिएट कर दिया, तो डेटाबेस कैसे बनाते हो? डेटाबेस बनाने के लिए एक डेटाबेस का टूल चाहिए आपको। Tool is nothing but a software. तो वो टूल आपने इंस्टॉल किया। लेट्स अज्यूम कि आपने माई एसक्यूएल या ओरेकल एसक्यूएल, कोई भी एक एसक्यूएल का डेटाबेस टूल जो है आपने इंस्टॉल किया, तो यहाँ पे एक डेटाबेस टूल आपने प्रोग्राम चलाया, वो प्रोग्राम के थ्रू आपने डेटाबेस बनाया, तो प्रोग्राम मेन मेमोरी में था, वो सीपीयू में रन हो रहा था, उसके थ्रू आपने ढेर सारी टेबल्स बनाई, टेबल बनाने के बाद उसमें इंसर्शंस किए और उसको सेव कर दिया। जैसे ही आपने डेटाबेस की टेबल्स को सेव किया तो वो डेटाबेस की टेबल्स और डेटाबेस टेबल के सारे के सारे रिकॉर्ड्स कहां जाके स्टोर होंगे? डिस्क में। तो यहां पे मैग्नेटिक डिस्क है आपकी या जिस टाइप की भी डिस्क है, वहां पे जाके आपका पूरा डेटाबेस टेबल्स और उन टेबल्स के सारे रिकॉर्ड्स स्टोर हो जाते हैं। कहां स्टोर होते हैं ये डेटाबेस टूल को पता होता है, हमको पता नहीं है। ये डेटा डीबी टूल को पता होता है। जो हमने सबसे पहले दो लेक्चर्स में देखा था कि ये डेटाबेस टूल फिजिकली डिस्क में कहां पे डेटाबेस की फाइल को स्टोर करता है वो यूजर को भी पता नहीं होता, क्रिएटर को भी पता नहीं होता है। The physical level of storage is hidden, that is why abstract जो हमारे पास तीन व्यूज थे, physical level, logical level and view level, वो तीनों चीजें हमको यहां पे आप समझ में आ जाएंगी, है ना। तो डेटाबेस टूल की मदद से आपने क्या किया, टेबल्स बनाई, टेबल में रिकॉर्ड्स इंसर्ट कराए, ये आपको टेबल में जाके स्टोर हो गए, डिस्क में जाके स्टोर हो गए। अब आपने यहां पे एक क्वेरी लिखी और उस क्वेरी को रन कराया। लेट्स से आपने क्वेरी लिखी select star from a specific table, कोई भी टेबल जो आपको ठीक लगता है उस टेबल में से आपने सिलेक्ट स्टार नाम की एक क्वेरी लिखी। इस क्वेरी को आपने डेटाबेस टेबल के डेटाबेस टूल में लिखा और एंटर किया। जैसे ही एंटर किया सीपीयू में वो रन होगी क्वेरी। वो सीपीयू क्या करेगा, इस डेटाबेस टूल को बोलेगा कि जहां जहां भी ये टेबल डिस्क में स्टोर है उसके सारे के सारे रिकॉर्ड मेरे को फेच करके और डिस्प्ले कराओ जल्दी से। तो डेटाबेस टूल रन करेगा। डेटाबेस टूल पहले डेटाबेस टेबल के उस स्पेसिफिक टेबल पे जाएगा जिस टेबल का नाम आपने यहां लिखा है, उस टेबल पे गया, उस टेबल के सारे रिकॉर्ड्स को मेन मेमोरी में उठा के लाया और फिर वहां से उसको डिस्प्ले करा दिया, जहां भी आईओ डिवाइस पे डिस्प्ले करना है, डिस्प्ले डिवाइस पे वो। इस तरीके से कुछ आपका काम चलता है, है ना। अगर आपने कोई स्पेसिफिक क्वेरी लिखी होती तो पहले क्या होता, डेटाबेस में सर्चिंग होती, सर्चिंग होने के बाद जो जो रिकॉर्ड्स आपके काम आते हैं वो रिकॉर्ड्स यहां पे फेच हो जाते। इस तरीके से क्या होगा, इस तरीके से क्या होगा, इस तरीके से आपका क्या चलेगा, इस तरीके से आपका ये पूरा सिस्टम चलता है, है ना। तो डिस्क क्या है, मेन मेमोरी क्या है, समझ में आया। अगर आपने यहां पे लिख दिया होता वेयर कंडीशन है कुछ स्पेसिफिक कंडीशन, तो क्या ये कंडीशन के अकॉर्डिंग फिल्टरिंग जो है वो यहीं से हो जाएगी?
कि सारे के सारे रिकॉर्ड्स को पहले यहां लाना पड़ेगा, उसमें से फिल्टरिंग होगी और उनमें से फिर आपको रिकॉर्ड्स फैच करके दिए जाएंगे। ये एक बैकग्राउंड प्रोसेस है जिसके बारे में अभी हमें ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं। मैं फिर से समझाता हूं। आपने कोई कंडीशन लिखी, let's say select star from the table student where roll number is greater than 3, 3 से ज्यादा रोल नंबर जिस जिसके भी है सबके डेटाबेस के रिकॉर्ड लेके आ जाओ, या where marks are greater than 80, जिस जिसने 80 मार्क्स से ज्यादा स्कोर किए हैं उन सबकी टेबल की डिटेल लेके आओ। तो मार्क्स पे जो फिल्टरिंग होगी ना कि जिस जिसके मार्क्स हैं 80 से ज्यादा वही डिस्प्ले हो, क्या वही हम टेबल से रीड करके लाएंगे या फिर सारे रिकॉर्ड्स पहले मेन मेमोरी में लाएंगे उनमें से फिल्टरिंग होगी। ये प्रोसेसिंग जो है वो क्वेरी प्रोसेसिंग होती है, किस तरीके से होती है स्टोरेज और मल्टीपल चीजों पे डिपेंड करता है, वो लेटर ऑन स्टोरी है, वो हम बाद में देख सकते हैं। बट अभी करंटली ये समझ लीजिए कि डेटाबेस की टेबल की डिटेल्स जो है पहले डिस्क से मेन मेमोरी पे आनी चाहिए। अब हमारा जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है वो ये है कि सर डेटाबेस टेबल्स के रिकॉर्ड्स को डिस्क पे स्टोर कैसे किया जाए। उसके पहले जब ये डिस्क पे स्टोर होंगे टेबल के रिकॉर्ड्स एटसेट्रा, उसके पहले आपको डिस्क के ब्लॉक्स समझने होंगे कि डिस्क ब्लॉक क्या होते हैं। उसके पहले आपको फाइल सिस्टम समझना पड़ेगा कि फाइल सिस्टम क्या होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले फाइल सिस्टम को समझना। कितने लोगों ने ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ रखा है? जिन लोगों ने ओएस पढ़ा हुआ है मेरे से, या ओएस कहीं से भी पढ़ा है और जिन्हें फाइल सिस्टम पता है क्या होता है, वो जो है वो इस बात को समझेंगे। नहीं समझते हैं तो मैं बता देता हूं। ऑपरेटिंग सिस्टम एक अंडरलाइंग सॉफ्टवेयर है जो आपके किसी भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को या यूजर को हेल्प करता है कि वो कंप्यूटर सिस्टम को यूज कर पाए, हार्डवेयर को यूज कर पाए, बी दैट इज सीपीयू और that is hard disk. Hard disk हुआ, डिस्प्ले हुआ, कुछ भी हुआ, यूजर को या किसी एप्लीकेशन प्रोग्राम को अगर कंप्यूटर सिस्टम को यूज करना है, प्रोग्राम रन करने के लिए, डिस्क पे स्टोर करने के लिए, कुछ भी करने के लिए, तो ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर जरूरी है। इस ऑपरेटिंग सिस्टम में अलग-अलग मॉड्यूल्स होते हैं। मेमोरी, मेन मेमोरी में कौन सी प्रोसेस कहां रहेगी उसके लिए मेमोरी मैनेजमेंट मॉड्यूल होता है। सीपीयू पे कोई प्रोसेस कैसे रन करेगी, कब कब रन करेगी, उसके लिए सीपीयू का अलग से प्रोसेस मैनेजमेंट का क्या होता है, ओएस का मॉड्यूल होता है। ठीक है, इसके अलावा डिस्क को मैनेज किया जाए इसके लिए मॉड्यूल होता है फाइल सिस्टम। ये फाइल सिस्टम क्या करता है? ये फाइल सिस्टम जो है डिस्क को पहले लॉजिकली फॉर्मेट करता है और लॉजिकली फॉर्मेट करने के बाद डिस्क पे बनाए जाते हैं ब्लॉक्स। अब देखो, आपने कभी अगर डिस्क पढ़ी है ऑपरेटिंग सिस्टम या फिर सीओए में, तो हमने देखा था कि एक मैग्नेटिक डिस्क या किसी भी डिस्क पे होते हैं ट्रैक्स और सेक्टर्स। देखा था आपने?
देखा होगा ना, कभी सुना ही होगा ट्रैक और सेक्टर। ये है फिजिकल फॉर्मेटिंग जो कि मैन्युफैक्चरर करके देता है। जहां पे ये डिस्क बनती है ना, वहां से मैग्नेटिक डिस्क जो आती है हमारे पास, उसमें ट्रैक्स और सेक्टर्स बन के आते हैं। जब ये सेक्टर्स बन के आते हैं तो हम बोलते हैं कि एक सेक्टर को एक बार में एक्सेस किया जा सकता है डिस्क में, फिजिकली देखा जाए तो। पर जब इसके ऊपर ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होता है तब इसमें फाइल सिस्टम बनाया जाता है। आप कर सकते हैं, अगर आप विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहे हो या लिनक्स, यूनिक्स जो भी यूज कर रहे हो, आप अपनी डिस्क के स्ट्रक्चर पे जाओ, राइट क्लिक करो, प्रॉपर्टीज में जाओ, तो आपको मिल जाएगा उसका तरीका कि किस तरीके से वो फॉर्मेट हुई है, एनटीएफएस की तरीके से, एफएटी की तरीके से, एफएटी थर्टी टू की तरफ से, और बहुत सारे अलग-अलग टाइप के you know, file system होते हैं। तो ये जो फाइल सिस्टम है ये करता क्या है? फाइल सिस्टम कुछ नहीं करता है, एक डिस्क के ऊपर लॉजिकल फॉर्मेटिंग कर देता है, हर एक सेक्टर को या कलेक्शन ऑफ दो सेक्टर को एक डिस्क ब्लॉक बना देता है, जिससे कि जहां जहां जो जो फाइल स्टोर्ड है वो इस फाइल सिस्टम को पता रहे। ठीक है, तो फाइल सिस्टम क्या करता है, फाइल्स को और फोल्डर्स को ऑर्गेनाइज करने का एक तरीका होता है डिस्क के अंदर जो ऑपरेटिंग सिस्टम मेंटेन करता है। ये क्या करता है, ये फाइल सिस्टम जो है वो बनाता है लॉजिकल ब्लॉक्स। अब ये लॉजिकल क्यों कहा, क्योंकि ब्लॉक्स कोई एग्जिस्टिंग चीज नहीं है, ये फाइल सिस्टम की अपनी कल्पना है कि पूरी डिस्क है, इस पूरी डिस्क में जितनी भी कैपेसिटी थी उसको हमने logically let's say these number of blocks बना दिए। अब अगर आप फिजिकल स्ट्रक्चर समझते हैं तो फिजिकल स्ट्रक्चर में आप समझ सकते हैं कि एक डिस्क ब्लॉक जो है आपके फिजिकल एक या दो सेक्टर, डिपेंड करता है कि किस टाइप का ऑपरेटिंग सिस्टम है और किस टाइप का फाइल सिस्टम है, उसके बेसिस पे एक या दो सेक्टर के बराबर एक डिस्क का ब्लॉक होता है। एक सेक्टर आपके डिस्क का एक डिस्क ब्लॉक या फिर दो सेक्टर एक डिस्क ब्लॉक, इस तरीके से लॉजिकली उसके ऊपर डिस्क के ऊपर क्या कर दिया जाता है, ये इस तरीके का लॉजिकल डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया जाता है। जैसे कि, जैसे कि, जैसे कि मेरे पास, जैसे कि मेरे पास एक, एक पर्टिकुलर बिल्डिंग है, मेरे पास एक पर्टिकुलर बिल्डिंग है और मैं चाहता हूं कि उस बिल्डिंग में मैं एक हॉस्टल खोल दूं। मेरे पास बिल्डिंग है एक, मैंने बिल्डिंग खरीद ली, बहुत सारे उसमें फ्लैट्स हैं, रूम्स हैं एक्सेट्रा, और मैं चाहता हूं कि उस बिल्डिंग में मैं एक हॉस्टल खोल दूं ताकि कोई भी स्टूडेंट आए, पीजी टाइप का, कि कोई स्टूडेंट आए या कोई वर्किंग प्रोफेशनल आए बैंगलोर में, तो उसे क्या मिल पाए, उसे वो एक रूम में असाइन कर पाए।
अब इसमें ना बहुत सारे अलग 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 रूम्स है। मैंने कहा कि दो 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 रूम्स के एक एक फ्लैट को हमने क्या किया, लॉजिकली नंबरिंग दे दी कि ये है रूम नंबर वन या फ्लैट नंबर वन, ये फ्लैट नंबर टू, ये फ्लैट नंबर थ्री, इस तरीके से। तो एक्चुअल में अंडरलाइन तो हमारे पास क्या थे, फ्लैट्स थे, पर दो फ्लैट, दो रूम का, दो रूम का एक फ्लैट को हमने एक फ्लैट नंबर दे दिया ताकि क्या हो, ताकि हम असाइन कर पाए कि भाई साहब अच्छा कोई नया स्टूडेंट आया उसको बोले तुम रूम नंबर वन ले लो, तुम फ्लैट नंबर टू ले लो, तुम फ्लैट नंबर थ्री ले लो, इस तरीके से। तो हमने क्या किया, हमारे पास अंडरलाइन तो एक बिल्डिंग थी पर उसको मैंने हॉस्टल और हॉस्टल रूम में कन्वर्ट करा दिया। तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, जो भी पर्सन आएगा रहने के लिए उसके लिए क्या हो जाएगा, this is room number one, this is room number two, this is room number three, like that. तो लॉजिकली हमने क्या किया, हॉस्टल बनाने के लिए या पीजी बनाने के लिए उस बिल्डिंग में डिवीजन कर दिए। अब वो डिवीजन कोई मैंने दीवार खड़े करके नहीं की, डिवीजन खाली लॉजिकली किए कि ये है फ्लैट नंबर वन, ये फ्लैट नंबर टू, ये फ्लैट नंबर थ्री, दैट्स इट। ताकि क्या हो जाए, ताकि मुझे असाइनमेंट में आसानी हो कि किसको कहां रुकवाना है, कौन कहां रुका हुआ है, एटसेट्रा। ऐसा आप स्कूल के लिए भी कर सकते हो, होटल के लिए भी कर सकते हो कि एक बिल्डिंग बनाई होटल की, उसमें हर एक रूम को एक नंबर दे दिया ताकि क्या हो, हमें पता चले कि ये रूम नंबर है, ये रूम है, इस जगह पे किसको किसको असाइन करना है, ये किसको रुकना है, एटसेट्रा। तो यहां भी क्या होगा, एक सेक्टर या कलेक्शन ऑफ दो सेक्टर का हमने एक लॉजिकल डिस्क ब्लॉक बना दिया। किसने बनाया ये? फाइल सिस्टम ने बनाया। ये डिस्क ब्लॉक से क्या होगा, जब फाइल कभी कोई डिस्क पे स्टोर होने आएगी तो ये फाइल सिस्टम बोल सकता है कि इस फाइल को स्टोर करने के लिए तीन ब्लॉक चाहिए, एक, दो और ये तीन ब्लॉक पे इस फाइल को स्टोर कर दो। कौन सा ब्लॉक? ब्लॉक नंबर वन, टू और एट। कोई भी तीन ब्लॉक, चार ब्लॉक कोई भी दे सकते हैं, डिपेंड करता है कि किस टाइप का फाइल का ऑर्गेनाइजेशन है। ये भी हम ऑपरेटिंग सिस्टम में एक्चुअल में देखते हैं कि एक फाइल को कैसे स्टोर करना है मल्टीपल ब्लॉक्स पे, उसका भी एक तरीका होता है। <coughs> सॉरी, कॉन्जिक्यूटिव है, लिंक्ड है, इंडेक्स्ड है, बहुत सारे तरीके होते हैं, है ना। <coughs> तो क्या होगा कि disk block is nothing but एक लॉजिकल कल्पन, काल्पनिक या लॉजिकल क्या है, <coughs> लॉजिकल हमारे पास में एक डिस्क का मॉडल है जिसकी वजह से, जिसके थ्रू क्या होता है, जिसके थ्रू हम मतलब कि जो फाइल सिस्टम है किसी फाइल को स्टोर करने के लायक बन पाता है, है ना। अब बात करते हैं कि ये जो डिस्क ब्लॉक्स हैं, ये डिस्क ब्लॉक पे फाइल स्टोर कैसे होती है, है ना। <clears throat> तो एक डिस्क ब्लॉक का एक जनरल साइज जो होता है ऑपरेटिंग सिस्टम की वजह से देखा जाए तो इन इन जनरल साइज होता है अराउंड 512 बाइट से लेके तो 2 किलो बाइट तक के आसपास की इसकी एक डिस्क की ब्लॉक होती है। और इन डिस्क <clears throat> डिस्क ब्लॉक पे हम फाइल को स्टोर करते हैं अलग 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 अलग। अब जैसे एक डेटाबेस आया, एक डेटाबेस आया, टेबल आई, है ना, टेबल एक पूरी की पूरी डेटाबेस टेबल आई, उस टेबल का साइज जो है लेट्स से 24 किलोबाइट्स की टेबल, उसमें ढेर सारे रिकॉर्ड्स हैं और पूरा 24 किलोबाइट का डेटाबेस टेबल है। अब इस 24 किलोबाइट की टेबल को आपको डिस्क पे स्टोर करना है, तो अलग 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 ब्लॉक्स लगेंगे, ठीक है। तो फाइल सिस्टम क्या करेगा, इस डेटाबेस टूल के through file system, database tool जो है इस फाइल सिस्टम के थ्रू 24 किलोबाइट तक के कैपेसिटी के ब्लॉक्स को असाइन करा देगा, ताकि ये जो डेटाबेस टेबल है मल्टीपल ब्लॉक्स पे जाके स्टोर हो जाए। बट जब आपकी क्वेरी लिखेंगे तो डेटाबेस टूल को पता होगा, वो ऑपरेटिंग सिस्टम के फाइल सिस्टम के थ्रू उन ब्लॉक्स को एक्सेस करेगा और आपको टेबल के कंटेंट को दे देगा। इस तरीके से काम चलेगा। Will you provide short notes of OS DBMS? OS short notes already on Unacademy special classes. You'll have to dig little deep till February. Last year, January, February, I have provided 3 course of, uh, <clears throat> short notes, D, uh, DS data structure, uh, operating system and COA. Just see the special classes, go to that special classes, download the PDFs. ठीक है सर, अनअकैडमी पे आपका हिंदी लेक्चर नहीं है बेटा, अभी सीओए पढ़ा तो रहा हूं, हिंदी में ही पढ़ा रहा हूं। अगली बार ऑपरेटिंग सिस्टम भी हिंदी में पढ़ा दूंगा, अगली बार डेटा स्ट्रक्चर हिंदी में पढ़ा दूंगा। आओ तो सही। I am just teaching COA in Hindi, currently चल ही रहा है, हिंदी में ही चल रहा है, है ना। चलो अभी इतना अगर आप लोग को डिस्क ब्लॉक समझ में आ गया तो रिकॉर्ड के स्टोरेज की बात करते हैं। रिकॉर्ड के स्टोरेज की अगर बात करते हैं तो सबसे पहले हमें यह समझना है कि एक मान लेते हैं एक, एक पर्टिकुलर डिस्क का ब्लॉक है, इस ब्लॉक का साइज है, छोटा एग्जांपल ले लेते हैं 64 बाइट्स, है ना, और 64 बाइट्स और एक टेबल आई आपके पास में, ये रही टेबल, लेट्स से स्टूडेंट नाम की टेबल है। स्टूडेंट नाम की टेबल में बहुत सारी चीजें हैं, स्टूडेंट का रोल नंबर है, स्टूडेंट का नेम है, है ना, और भी बहुत सारे मल्टीपल कॉलम्स हैं, ठीक है। अब पहला रोल नंबर का रिकॉर्ड आया पूरा, रोल नंबर 2 का पूरा रिकॉर्ड आया, रोल नंबर 3 का पूरा रिकॉर्ड आया, ऐसे बहुत सारे रिकॉर्ड्स हैं। और हर एक रिकॉर्ड अज्यूम करते हैं कि एक रिकॉर्ड जो है, एक एक रिकॉर्ड की साइज है लेट्स से 4 बाइट्स की। अज्यूम करो, छोटा एग्जांपल ले लेते हैं, 4 बाइट का एक, एक, एक रिकॉर्ड है आपके पास, ऐसे 4 बाइट का एक रिकॉर्ड है, ठीक है। तो अब एक डिस्क ब्लॉक पे क्या होगा, एक ब्लॉक का, एक ब्लॉक के अंदर आप कुछ इस तरीके से स्टोर करोगे। पहले ब्लॉक के अंदर रोल नंबर वन का रिकॉर्ड यहाँ पे आ गया, रोल नंबर टू का रिकॉर्ड आ गया, रोल नंबर थ्री का। इस तरीके से कितने रिकॉर्ड्स आप एक ब्लॉक के अंदर स्टोर कर सकते हो? चार चार बाइट के कितने रिकॉर्ड आप स्टोर कर सकते हो? 64 डिवाइड बाय 4 16 16 रिकॉर्ड्स आप क्या कर सकते हो? एक पर्टिकुलर ब्लॉक पे स्टोर कर सकते हो। तो ऐसे रिकॉर्ड जो है डिस्क ब्लॉक पे स्टोर रहेंगे। बट अज्यूम करो कि टेबल में ढेर सारे रिकॉर्ड्स हैं। अज्यूम करो कि टेबल में आपके पास लेट्स से 512 टोटल रिकॉर्ड्स हैं। लेट्स से पूरी टेबल जो है उसमें 512 रिकॉर्ड्स हैं। अगर 512 रिकॉर्ड्स हैं तो 512 रिकॉर्ड्स को स्टोर करने के लिए तो बहुत सारे ब्लॉक्स लगेंगे। पहले ब्लॉक में वन से लेके 16, दूसरे ब्लॉक में 17 से लेके 32, ऐसे ढेर सारे ब्लॉक्स हो जाएँगे, ऐसे बहुत सारे ब्लॉक्स हो जाएँगे। सर इसका कंप्लीट लेक्चर कहाँ मिलेगा? चैनल के होम पेज पे जाओ, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ, प्लेलिस्ट सेक्शन में dbms का प्लेलिस्ट मिल जाएगा आपको, मेरा देख लेना, है ना। तो इस तरीके से बहुत सारे मल्टीपल ब्लॉक्स लगेंगे। तो अगर आपके पास 512 रिकॉर्ड्स हैं और आपके पास एक रिकॉर्ड, एक पर्टिकुलर ब्लॉक में नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स कितने आ सकते हैं, नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स पर ब्लॉक कितने होंगे आपके पास बताओ? एक ब्लॉक में कितने रिकॉर्ड्स आप स्टोर कर सकते हो? एक ब्लॉक का साइज 64 बाइट, एक रिकॉर्ड का साइज 4 बाइट का है, तो 64 डिवाइड बाय 4, 16 रिकॉर्ड्स। अब 16 रिकॉर्ड एक ब्लॉक में और 16 रिकॉर्ड दूसरे ब्लॉक में और 16 रिकॉर्ड दूसरे ब्लॉक में, 512 रिकॉर्ड को स्टोर करने के लिए कितने ब्लॉक लगेंगे? तो number of blocks to store table, पूरी टेबल के 512 रिकॉर्ड्स को स्टोर करने के लिए आपको कितने ब्लॉक्स लगेंगे? 512 डिवाइड बाय 16, यह आ जाएगा 32 ब्लॉक्स। 32 ब्लॉक्स में पूरा टेबल स्टोर होगा। अब ये तो बहुत छोटा एग्जाम्पल लिया है, ये बहुत छोटा एग्जाम्पल है। रियल लाइफ में आप जाओगे तो डेटाबेस का एक टेबल का एक ही रिकॉर्ड हो सकता है वन किलोबाइट, दो किलोबाइट, चार किलोबाइट का भी हो। उसमें आप इमेजेस भी स्टोर करा सकते हो तो मेगाबाइट में चले जाएगा। उसकी वजह से डेटाबेस का साइज जो है वो बढ़ जाएगा। अब आपको ये लगेगा आज कि हाँ, तभी क्या करती है ना ये कंपनीज जब भी फोटोग्राफ मांगती है तो क्या करती है ना, साइज फिक्स कर देती है कि किसी भी फोटोग्राफ का साइज वन मेगाबाइट से ज्यादा होना नहीं चाहिए।
उससे क्या होगा, नहीं तो क्या करते हैं ना, वो फोटोग्राफ का साइज अगर इतने से ज्यादा हो जाएगा तो उनको स्टोरेज कैपेसिटी बहुत ज्यादा लगानी पड़ेगी। अब आप सोचो कि 10 लाख स्टूडेंट्स हैं, 10 लाख स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे हैं लेट्स अज्यूम गेट के लिए, एप्लीकेशन है, 10 लाख स्टूडेंट अगर एप्लीकेशन के लिए गेट के लिए अप्लाई करते हैं और हर एक स्टूडेंट का एक एक एमबी का एक फोटोग्राफ है और दूसरी डिटेल्स भी हैं, तो कितना बड़ा डेटाबेस चाहिए गेट के ऑर्गेनाइजिंग कमेटी को अपनी पूरी एप्लीकेशन की डिटेल को स्टोर करने के लिए। इसीलिए वो क्या करते हैं, हर एक इमेज की साइज को एक लिमिटेड ही रखते हैं कि आपको दो किलो, दो मेगाबाइट या दो किलोबाइट या 25 किलोबाइट से ज्यादा की इमेज नहीं होनी चाहिए, वरना हमारी कैपेसिटी एक्सीड हो जाएगी। समझ रहे हो? चलो एग्जाम्पल लिया है कि 10 लाख स्टूडेंट्स हैं, मैं अक्रॉस द ब्रांचेस भी बात कर रहा था, है ना। चलो अब बात करते हैं कि सर जरूरी थोड़ी कि एक पर्टिकुलर जो टेबल है उसका हर एक रिकॉर्ड फिक्स साइज का हो, हो सकता है वेरिएबल साइज का हो, बिल्कुल हो सकता है। कभी-कभी, कभी-कभी जब आप स्टोर करते हो ना डेटाबेस के, अ, टेबल्स को, तो कभी-कभी हम अलाउ करते हैं कि रिकॉर्ड्स की साइज जो है वेरिएबल हो सकती है, कि मैक्सिमम साइज इतनी है, बट अगर इससे कम भी हुई तो इतनी हो सकती है, ये इससे कम भी हो सकती है। जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं छोटा सा कि एक टेबल है, आपने इस पर्टिकुलर टेबल में एक एप्लीकेंट का एप्लीकेशन नंबर, उसका नेम, उसका फोटोग्राफ, उसका साइन स्टोर करने के लिए बोला। तो आपने कहा कि ये जो पिक्चर वाला टेबल है या कॉलम है, इस पिक्चर वाले कॉलम की मैक्स साइज हो सकती है 2 मेगाबाइट की और साइन वाली की हो सकती है 200 किलोबाइट की, इससे ज्यादा नहीं, ठीक है। बट अगर किसी पर्सन ने फोटोग्राफ अपलोड करने की कोशिश की और उसका फोटोग्राफ 1 मेगाबाइट का ही आया, तो क्या आप पूरा 1 मेगाबाइट एक्स्ट्रा उसको दोगे या नहीं दोगे? डेटाबेस के इस पर्टिकुलर पूरे, पूरे रिकॉर्ड को स्टोर करने के लिए आपने कहा 2 मेगाबाइट ये, 200 किलोबाइट ये, सब कुछ मिला के 2.2 मेगाबाइट आपकी हो गई इस पूरे रिकॉर्ड को स्टोर करने के लिए। इतना आपने मैक्सिमम फिक्स कर लिया, इससे ज्यादा नहीं, इससे ज्यादा नहीं। अब क्या, अब आपने कहा कि 2.2 मेगाबाइट का हर एक रिकॉर्ड रहेगा, बट किसी ने अपलोड की, जैसे मैंने ही अपलोड की अपनी पिक्चर इस एप्लीकेशन के लिए, और मेरी पिक्चर की साइज 2 मेगाबाइट की हुई नहीं, 1.5 मेगाबाइट की ही हुई। अब अगर यहां पे मेरे पास एक रिकॉर्ड आया 1.5 मेगाबाइट का ही रिकॉर्ड का एक कंटेंट है, तो क्या आप उसको 2 मेगाबाइट देना पसंद करोगे पूरा, कि नहीं 2 मेगाबाइट दिया उसमें से इसने 1.5 मेगाबाइट ही यूज किया, बचा हुआ 0.5 एमबी हमारा फ्री रहा। क्या ऐसा करोगे या फिर आप उसको रिड्यूस कर दोगे कि अगर ये 1.5 मेगाबाइट का है तो 1.5 मेगाबाइट ही इसको देने का है, इस रिकॉर्ड की साइज जो है वो 2.2 से कम हो जाएगी।
दोनों पॉसिबिलिटी है। अगर आप चाहते हो कि हम हर एक रिकॉर्ड के लिए जितना मैक्सिमम असाइंड है उतना ही स्टोर कराएंगे, अगर एक्स्ट्रा स्पेस उसको दे दी है तो ठीक है, हम इंटरनल फ्रेगमेंटेशन अलाउ कर देंगे, मतलब इंटरनली एक्स्ट्रा स्पेस फ्री रख देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। या फिर आप रिड्यूस कर सकते हो। तो आपके पास जो साइज है रिकॉर्ड की लेंथ की, या तो वो फिक्स हो सकती है या फिर वेरिएबल हो सकती है। Please start RIC course for plus students ninth of November, day after tomorrow, operating system RIC course, it is coming for plus student बेटा। ठीक है, तो क्या होगा यहां पे? यहां पे यह होगा कि जो एक रिकॉर्ड है उसकी लेंथ फिक्स भी रख सकते हो, आपका डेटाबेस टूल डिसाइड करेगा ये, या फिर आप वेरिएबल भी रख सकते हो कि नहीं, हम जितना भी उस रिकॉर्ड को लगेगा उतना ही स्पेस उसे डिस्क में देंगे, उससे ज्यादा नहीं। अभी हमारे पास जो करंट सिनारियो है लर्निंग का, जो इस पूरे चैप्टर को लेके चलेगा, वो ये चलेगा कि हम फिक्स्ड लेंथ के रिकॉर्ड्स रखेंगे। <clears throat> ऐसा इसलिए क्योंकि हमें पहले बेसिक चीजें समझनी है कि स्टोरेज कैसे होता है, इंडेक्सिंग कैसे काम करती है, एटसेट्रा। पहले बेसिक चीजें हम सिंपल चीज के साथ में फिक्स्ड लेंथ रिकॉर्ड के साथ सीख ले, उसके बाद फिर उसे वेरिएबल पे इंप्लीमेंट करना आसान हो जाएगा, which you can learn in the advance database management system, जो शायद आपको कभी मास्टर्स में सीखने को मिले। तो हमारे पास यहां पे जो डिस्कशन में है हमारे सिलेबस में, वो यही लेंगे कि हम फिक्स्ड लेंथ ऑफ रिकॉर्ड्स लेंगे, हर एक डेटाबेस के रिकॉर्ड का लेंथ फिक्स होगा, है ना। चलो, अब हमारे पास ना यहां पे एक छोटा सा प्रॉब्लम आता है कि सर what if पूरा ब्लॉक हमारा यूज ना हो। ये बड़ा यू नो इंटरेस्टिंग सा कंसेप्ट है, बड़ा मजा आएगा इसको सुन के, देखिएगा। आपके पास ना एक डिस्क ब्लॉक का साइज 32 बाइट का है और एक एक रिकॉर्ड इस एक टेबल के अंदर 5-5 बाइट का है, है ना। मैं थोड़ा सा आप लोगों को ये समझा देता हूं कि ये है आपके पास डिस्क, उसमें हर एक ब्लॉक जो है 32-32 बाइट का है और फिर एक डेटाबेस की टेबल है। इस टेबल में आपके पास बहुत सारे कॉलम्स हैं, बहुत सारे रिकॉर्ड्स हैं। हर एक जो रिकॉर्ड, रिकॉर्ड मतलब रो जो है वो 5 बाइट की है और ऐसी let's say hundreds of rows हैं। अब आप इस डेटाबेस टेबल को डिस्क ब्लॉक के अंदर स्टोर करना शुरू करते हैं, है ना। तो एक ब्लॉक हमने यहां पे इस तरीके से अज्यूम कर लिया, एक ब्लॉक अज्यूम किया। एक ब्लॉक का साइज कितना है बबुआ? एक ब्लॉक का साइज कितना है जल्दी बताओ? 32 बाइट, है ना। अभी हमने सबसे पहला रिकॉर्ड, पहला वाला रो स्टोर किया, ये 5 बाइट का, फिर 5 बाइट का, फिर 5 बाइट का, ऐसे कितने रिकॉर्ड्स आप स्टोर कर सकते हो?
बोलो बबुआ, तुमको बोलने का है पांच बाइट, फिर पांच बाइट, फिर पांच बाइट, ये हो गई थर्टी बाइट्स। फाइव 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 फिफ्टीन और फिफ्टीन थर्टी, बचा कितना? टू बाइट्स का। अब ये दो बाइट की लोकेशन पे या दो बाइट की स्पेस पे क्या अगला रिकॉर्ड यहीं से स्टार्ट करें या इसको छोड़ दें? अगला रिकॉर्ड जो है यहीं से स्टोर करें या छोड़ दें? इसके लिए हमारे पास दो अलग-अलग टाइप की स्कीम आती है डेटाबेस के रिकॉर्ड्स को ब्लॉक पे स्टोर करने की। पहली स्कीम का नाम है स्पैन्ड स्कीम और दूसरा है अनस्पैन्ड स्टोरेज स्कीम। ये स्कीम क्या है? ये स्कीम कहती है कि एक रिकॉर्ड को आपको दो अलग-अलग ब्लॉक पे स्पैन करना है, खींचना है या नहीं करना है। आपको एक पर्टिकुलर रिकॉर्ड को दो अलग-अलग ब्लॉक पे रखने की परमिशन है कि नहीं है। अच्छा चलो, बचपन में जाते हैं, मेरे को एक छोटा सा बड़ा अच्छा इंटरेस्टिंग सा एग्जाम्पल आया याद में। बचपन में जब आप लोग क्रिकेट खेला करते थे तो टीम बनाते थे, है ना, दो कैप्टन डिसाइड होता थे, फिर टॉस के थ्रू बोलते थे मैं मांगूंगा पहले, फिर एक प्लेयर तू मांगना, फिर मैं मांगूंगा, फिर तू मांगना, ऐसे करके मेरा राहुल वो बोलता है मेरा ये प्लेयर, मेरा ये प्लेयर, मेरी ये वाली प्लेयर, मेरी ये वाला प्लेयर, मेरी ये वाली प्लेयर, इस तरीके से दो टीम बन गई। अब क्या हुआ कि नंबर ऑफ मेंबर्स जो थे वो दो टीम में बराबर नहीं बट पाए, एक बंदा बच गया सबसे आखिरी में, वो ऐसा था जो सबसे कमजोर प्लेयर हुआ करता था, सबसे कमजोर कमजोर प्लेयर हुआ करता था, वो बच गया। अब उसको किधर रखें, इस टीम में या उस टीम में? दोनों लड़ेंगी नहीं, तुम्हारे टीम में ज्यादा मेंबर नहीं होंगे, नहीं हमारी टीम में ज्यादा मेंबर नहीं होंगे। उस केस में क्या होगा, उस केस में उस पर्सन को बोलते हैं कि एक काम करो, या तो इस पर्सन को एक टीम में रख दो, दूसरा वाला हैप्पी हो जाए, या फिर उस पर्सन को एक क्या बना दो, कॉमन प्लेयर बना दो, मतलब वो दोनों तरफ से बैटिंग बॉलिंग कर सकता है। होता था ना ऐसा कॉमन प्लेयर, है ना, क्या बोलते थे, कॉमन प्लेयर या जोकर प्लेयर, जो भी आप उसको बोलते हो। तो वैसा ही कुछ है कि अगर आपके पास डिस्क ब्लॉक्स हैं और डिस्क ब्लॉक में आपको स्टोर करने हैं रिकॉर्ड्स, रिकॉर्ड बराबरी से पूरा डिस्क ब्लॉक का स्टोरेज यूज नहीं कर पा रहे हैं, मतलब डिस्क ब्लॉक का साइज रिकॉर्ड के साइज से डिविजिबल नहीं है, तो कैसे स्टोर करोगे? क्या ये दो बाइट का डेटा जो है वो यहां पे स्टोर करो और अगले ब्लॉक में तीन बाइट का स्टोर करो डेटा? जैसे कि ये है रिकॉर्ड नंबर वन, जीरो से मान लेते हैं, हमारे computer science में रिकॉर्ड नंबर जीरो है, record number one, record number two, record number three, record number four, record number five. अब रिकॉर्ड नंबर सिक्स जो है वो आधा यहां और आधे नेक्स्ट ब्लॉक में रहेगा कि नहीं रहेगा? उसका तीन बाइट यहां पे, this is record number six.
क्या ऐसा कर सकते हो या नहीं कर सकते हैं? तो अगर अगर ऐसा कर सकते हैं कि एक ही रिकॉर्ड की कुछ बाइट्स को प्रीवियस ब्लॉक में और कुछ बाइट को यहां रखना है, तो इसे हम बोलते हैं स्पैन्ड फाइल ऑर्गेनाइजेशन। क्या बोलते हैं? Spanned file organisation. Spanned file organisation. तो अगर ऐसा कर दिया तो इसको हम बोलते हैं, दूसरा कलर ले लेते हैं, स्पैन्ड फाइल ऑर्गेनाइजेशन में क्या होगा, एक रिकॉर्ड का कुछ बाइट्स इस ब्लॉक में और कुछ बाइट इस ब्लॉक में हम रख सकते हैं। It's not pointer dear, it is not the pointer, it is total complete record. ये रिकॉर्ड है जो हम स्टोर कर रहे हैं, पूरा का पूरा ये एक रिकॉर्ड है, स्टूडेंट का roll number, name, etcetera etcetera, पूरा रिकॉर्ड है पांच बाइट का। ये पूरी रो हमने यहाँ स्टोर की, यहां यहां यहां। इसमें क्या किया, रो की कुछ कॉलम्स की वैल्यू यहां, कुछ कॉलम्स की वैल्यू यहां, या फिर कुछ बाइट्स को यहां और कुछ बाइट्स को हमने यहां स्टोर किया। ठीक है, अब दूसरा भी तरीका है। अरे दूसरा तरीका क्या है? दूसरा है अनस्पैन्ड। अनस्पैन्ड ऑर्गेनाइजेशन क्या कहता है? अनस्पैन्ड ऑर्गेनाइजेशन कहता है कि अगर आपके पास एक ब्लॉक का साइज 32 बाइट का है तो आप क्या करोगे, one two three four five six, five byte का एक रिकॉर्ड, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ये दो बाइट की जो स्पेस है वो वेस्ट चली जाएंगी, लेफ्ट अनयूज्ड। हम एक रिकॉर्ड को दो अलग-अलग ब्लॉक पे स्पैन नहीं कराएंगे, एक रिकॉर्ड को एक ही तरफ रखेंगे, एक ही ब्लॉक के अंदर रखेंगे। छह रिकॉर्ड हर एक हमारे पास ब्लॉक में आएंगे, हर एक ब्लॉक में दो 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 बाइट का स्पेस जो है वो वेस्ट चले जाएगा, टू बाइट पक्का wastage, that is unspanned organisation. अब ये स्पैन्ड अनस्पैन्ड में एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है? इमोजी का जमाना है, ये है एडवांटेज और ये है डिसएडवांटेज, है ना। अनस्पैन्ड का एडवांटेज, डिसएडवांटेज क्या है एग्जैक्टली? नाक भी बना देते हैं छोटी छोटी सी।
क्या है? देखो, स्पैंड में हमें यह समझ में आया कि हमारे पास टोटल स्पेस जो है वो वेस्ट नहीं होगी, तो पूरा टेबल को स्टोर करने के लिए स्पेस कम लगेगी। जो टोटल टेबल है स्टोर करने के लिए उसको कम स्पेस की जरूरत होगी, वेस्टेज ऑफ स्पेस नहीं रहेगा। तो स्पैंड में हम कह सकते हैं एडवांटेज है no space wastage per block, हर एक ब्लॉक में वेस्टेज नहीं रहेगी, इसको हम बोलते हैं इंटरनल फ्रेगमेंटेशन नहीं है। हर एक ब्लॉक के अंदर हमने कोई एक्स्ट्रा स्पेस अलोकेट नहीं कराई जितनी उसको रिक्वायर्ड नहीं थी उतनी से ज्यादा, नो इंटरनल फ्रेगमेंटेशन, ये ऑपरेटिंग सिस्टम का टर्म है, है ना, ठीक है। पर ब्लॉक, हर एक ब्लॉक पे इंटरनल फ्रेगमेंटेशन का केस नहीं बनेगा स्पैंड में। क्यों? क्योंकि हम एक ही पर्टिकुलर रिकॉर्ड को दो अलग-अलग ब्लॉक पे स्टोर करने से जो लास्ट वाला दो बाइट बच रहा था, तीन बाइट बच रहा था, हर एक बाइट को हम क्या करेंगे, हर एक स्पेस को हम क्या कर सकते हैं, हर एक स्पेस को यूटिलाइज कर सकते हैं पर ब्लॉक पे। ठीक है, समझ में आ गई बात sir. But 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 disadvantage है, बाई चांस आपको एक ऐसा रिकॉर्ड एक्सेस करना है जिस रिकॉर्ड को आपने दो अलग-अलग ब्लॉक पे स्टोर कराया है, तो एक ही रिकॉर्ड को एक्सेस करने के लिए आपको दो ब्लॉक एक्सेस की जरूरत पड़ेगी। ये भी आधा यहां से निकलेगा, ये भी आधा यहां से निकलेगा। तो number of blocks accessed to access a specific record will be more. एक पर्टिकुलर रिकॉर्ड को फेच करने के लिए हमें एक से ज्यादा ब्लॉक को एक्सेस करने की जरूरत पड़ सकती है, आधा यहां से आधा यहां से। तो इसका मतलब है कि आपके पास number of blocks accessed per record will be more. तो डिसएडवांटेज क्या है? Number of blocks access, number of block access per record may be more. अगर एक record multiple, uh, you know, blocks पे स्पैन किया हुआ है तो उसको एक्सेस करने के लिए आपको एक से ज्यादा ब्लॉक को एक्सेस करना पड़ सकता है। और एक ब्लॉक को एक्सेस करने का मतलब मिली सेकेंड्स में टाइम, आप समझ रहे हो, मिली सेकेंड्स में टाइम लगता है डिस्क को एक्सेस करने में। ये ओएस में हमने पढ़ा है, सीओए में भी पढ़ा है, डिस्क एक्सेस टाइम हम मिली सेकेंड्स में निकालते हैं। तो सीपीयू को नैनो सेकेंड के काम करने के लिए मिली सेकेंड्स तक वेट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि डिस्क का एक्सेस स्लो है और एक पूरे ब्लॉक को एक्सेस करना है आपको। I am going college upcoming weeks, how I learn from you, Amravati University. Salik Sayed, you just access me on some social media and just connect over there. I'll, I'll go through your profile and I'll tell you how you can learn.
बढ़ते हैं आगे। अनस्पैन्ड का स्टोरेज का एडवांटेज क्या होगा? एडवांटेज ये होगा, ये वाला डिसएडवांटेज जो है हम एलिमिनेट कर सकते हैं कि एक ब्लॉक पे हम एक ही रिकॉर्ड रखेंगे, स्पेसिफिक रिकॉर्ड को एक ही ब्लॉक पे रखेंगे, दो अलग-अलग ब्लॉक पे नहीं, तो number of blocks accessed per record will be less. एक रिकॉर्ड, एक रो को स्पेसिफिकली अगर हमें एक्सेस करना है तो उसको क्या करना पड़ेगा, उसे हम, उसे हम क्या कर सकते हैं, उसे हम आराम से एक ही ब्लॉक से एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, तो यहां पे जो हमारे पास अनस्पैन्ड स्टोरेज का एडवांटेज ये है कि नंबर ऑफ ब्लॉक एक्सेसेस, जो डिसएडवांटेज था वो हमारा यहां पे एडवांटेज बन जाएगा। Number of block accesses per record is less as compare to unspanned. But disadvantage क्या होगा? डिसएडवांटेज ये होगा कि स्पेस वेस्टेज पर ब्लॉक हो सकती है हमें, पर ब्लॉक स्टोर या स्पेस वेस्टेज हमारे पास मिल जाएगी। हर एक ब्लॉक पे स्पेस जो है हमारे पास वेस्टेज रहेगी। That is the disadvantage of unspanned. तो अब अगर आपको स्पेस को सेव करना है तो टाइम ज्यादा लगाना पड़ेगा, अगर टाइम को सेव करना है तो स्पेस ज्यादा लगानी पड़ेगी। ठीक है, रिकॉर्डेड लेक्चर है? नहीं रे बाबा, रिकॉर्डेड लेक्चर नहीं है। Sir in spanned how to find, how did find the another half data in another block? देखिए किसी ब्लॉक पे, किस ब्लॉक पे कौन सा रिकॉर्ड रखा हुआ है और उसको कैसे एक्सेस करना है, ये हमारा डिपेंड करता है कि फाइल कैसे रखी हुई है, है ना, और उस पे क्या आपने इंडेक्सिंग की हुई है या नहीं, राइट। देखो मैंने कहा कि ये दो ब्लॉक पे, एक ब्लॉक पे शुरुआत के पांच बाइट है या पांच रिकॉर्ड या छह रिकॉर्ड है, नेक्स्ट वाले ब्लॉक पे अगले छह रिकॉर्ड है। अब ये नेक्स्ट वाला ब्लॉक कौन सा होगा ये डिपेंड करता है कि फाइल कैसे स्टोर्ड है। तीन तरह के स्टोरेज होते हैं, एक होता है हमारे पास कंटीगियस, दूसरा होता है हमारे पास लिंक्ड और तीसरा होता है इंडेक्स, इंडेक्स्ड। और डेटाबेस में सिर्फ इंडेक्स्ड ही यूज होता है। ये तीन फाइल ऑर्गेनाइजेशन आप ऑपरेटिंग सिस्टम में मेरे लेक्चर्स में देख सकते हैं। एक काम करो, अभी आप प्ले, अब इस पर्टिकुलर चैनल के होम पेज पे जाओ, होम पेज पे ना सबसे पहले पहले ऊपर ही ऊपर प्लेलिस्ट दिखेगी मेरी ऑपरेटिंग सिस्टम की, उस पे जाइएगा, उसमें ना फाइल और फाइल सिस्टम में पीछे ही पीछे के पांच, लास्ट पांच छह लेक्चर्स में आपको मिलेगा फाइल ऑर्गेनाइजेशन या फाइल सिस्टम। फाइल सिस्टम में एक पर्टिकुलर फाइल ऑर्गेनाइजेशन होता है, टाइप्स ऑफ फाइल ऑर्गेनाइजेशन, वहां पे आपको ये सीखने को मिल जाएगा, है ना। ठीक है, अब आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं और समझते हैं कि अगर ये स्पैंड वर्सेस अनस्पैंड है तो स्पैंड वर्सेस अनस्पैंड में हर एक, हर एक रिकॉर्ड को कैसे एक्सेस किया जाए। हर एक रिकॉर्ड को एक्सेस करने के लिए हमें या तो सीक्वेंशियल जाना पड़ेगा कि एक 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 रिकॉर्ड को देखो, अच्छा ये रिकॉर्ड रोल नंबर वन का, ए टू का, थ्री का, फोर का, इस तरीके से। या फिर हर एक रिकॉर्ड को एक्सेस करने के लिए आप उस पर इंडेक्सिंग करो कि रोल नंबर के थ्रू इंडेक्सिंग कर दी, पहला रोल नंबर का रिकॉर्ड यहां पे, दूसरा यहां पे, तीसरा यहां पे, इस तरीके से। अब हर एक रिकॉर्ड की इंडेक्सिंग अगर करोगे तो उसके लिए इंडेक्स फाइल स्टोर करनी पड़ेगी। इंडेक्स भी तो बनाना पड़ेगा कि कौन से वाले, कौन से वाले रोल नंबर का रिकॉर्ड कहां पे स्टोर्ड है उसके लिए। अब एक सिंपल सी चीज समझो, ब्लॉक्स जो हैं उनके एड्रेसेस होते हैं, ब्लॉक्स जो हैं उनके एड्रेसेस होते हैं। जी हाँ, रिकॉर्ड जो है उसका एड्रेस स्पेसिफिकली कैसे स्टोर करोगे कि ये ब्लॉक है, इस ब्लॉक के अंदर कौन से नंबर का रिकॉर्ड। एड्रेसिंग डायरेक्टली नहीं हो सकती, सिर्फ आप रेफरेंसेस रख सकते हो। क्यों? क्योंकि जब मैंने डिस्क आपको पढ़ाई थी तब मैंने ये चीज समझाई थी कि आप डिस्क पे एक पर्टिकुलर सेक्टर को एड्रेस कर सकते हो, सेक्टर के अंदर की हर एक बाइट को एड्रेस नहीं कर सकते, ये मैंने समझाया था। तो फिर कैसे पहुंचेंगे सर? रेफरेंस रख सकते हो कि इस सेक्टर के या इस ब्लॉक के अंदर आप जाओ, इस ब्लॉक के अंदर सिक्स्थ नंबर का रिकॉर्ड है, तो एक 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 करके शुरुआत के पांच रिकॉर्ड छोड़ो और सिक्स्थ नंबर के रिकॉर्ड पे पहुंचो। इस तरीके से आप पहुंच सकते हो। डायरेक्टली रिकॉर्ड पे पहुंचना मुमकिन नहीं है, डायरेक्टली तो पॉसिबल ही नहीं है। आप ब्लॉक पे पहुंचो, ब्लॉक में फिर कौन सा रिकॉर्ड है उसके लिए या तो सर्चिंग करो या फिर मुझे पहले से पता हो कि सिक्स्थ नंबर का रिकॉर्ड है तो मैं उसको एक्सेस कर सकता हूं। अब देखो क्या है ना, ये पूरा जो चैप्टर है, ये पूरा चैप्टर ना आपके सीओ और ओएस को कनेक्ट करते हुए है कि आपको डिस्क पता होनी चाहिए, आपको डिस्क में सेक्टर एक्सेस क्या होता है वो पता होना चाहिए, फाइल सिस्टम क्या होती है ऑपरेटिंग सिस्टम में ये पता होना चाहिए। तो आपको ना पूरी चीजें डिटेल में समझ में आएंगी, है ना। चलो अब आगे बात करते हैं और एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं कि अगर हमारे पास एक डिस्क ब्लॉक का साइज है 512 बाइट का, एक डिस्क है उसमें डिस्क ब्लॉक का साइज है 512 बाइट का, रिकॉर्ड है एक एक रिकॉर्ड 20-20 बाइट के, कितने नंबर ऑफ ब्लॉक्स आपको लगेंगे एक टेबल को स्टोर करने के लिए डेटाबेस में, अगर वो टेबल जो है वो 2000 रिकॉर्ड्स रखती है तो। अब आपको ये क्वेश्चन मुझसे पूछना होगा पहले कि सर हम रिकॉर्ड्स को स्पैन्ड मैनर में स्टोर करेंगे या अनस्पैन्ड, क्योंकि आप देख सकते हो 512 बाइट में 20 20 20 20 बाइट के रिकॉर्ड स्टोर करोगे तो 512 डिवाइड बाय 20 कंप्लीटली डिविजिबल तो नहीं है, तो कहीं ना कहीं स्पेस छूटेगी। अब उस छूटी हुई स्पेस पे आधा रिकॉर्ड स्टोर करें, चलेगा या नहीं चलेगा, आपको ये क्वेश्चन मुझसे पूछना पड़ेगा, है ना।
ठीक है, चलिए तो अब सबसे पहले आप इस क्वेश्चन को दोनों तरीके से क्या करेंगे, दोनों तरीके से सॉल्व करेंगे आप, अनस्पैन्ड और स्पैन्ड दोनों के लिए। अगर आपके पास स्पैन्ड है तो कैसे और अनस्पैन्ड है तो कैसे, आप ट्राई करो पहले, उसके बाद फिर मैं सॉल्व करता हूं। आंसर अलग अलग आएंगे स्पैन्ड और अनस्पैन्ड के लिए। Sir, just have little discovered this playlist query, will you cover the full syllabus of GATE? Nurul Hasan. Uh, what do you mean by syllabus coverage? Only content you are talking about, that will I teach complete content? Yes, that is true. All the YouTube playlist which I am providing, content wise it is complete. Question wise, problem solving wise, organized content wise and deadline wise, nothing is complete. मतलब, मतलब ये है कि आपको इस कंटेंट को यूज करके गेट में क्वेश्चन बनेगा या नहीं बनेगा मुझे नहीं पता। आप इससे लर्न करके टेस्ट सीरीज में अच्छा परफॉर्म कर सकते हो, ये मुझे नहीं पता। आपको कंटेंट पूरा मिलेगा, हाँ ये गारंटी है। मैं पूरा कंटेंट दूंगा, जो गेट के सिलेबस से रिलेटेड कंटेंट है वो पूरा पढ़ा दूंगा, बट उससे आपको क्वेश्चन कैसे बनेगा वो नहीं सिखा पाऊंगा यहां, वो आपको खुद से सीखना पड़ेगा। आपको किस किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं ये भी खुद से सीखना पड़ेगा। सर टिल गेट आपका सेशंस लाइव होगा, मैं तो गेट तक आपको कनेक्टेड तो रखूंगा ही। वेंसडे परसों है ना, वेंसडे, वेंसडे को एक आस्क मी एनीथिंग session भी है 8:30 पी एम इवनिंग में, ताकि आप लोगों से कनेक्ट करके और आप लोगों के प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सके। लाइव यूट्यूब पे ही रहेगा। session को लाइक कर दो यार, ठीक लग रहा है आप लोगों को तो, और इसका आंसर बता दो जल्दी से मुझे। हाँ जी, कोई आंसर नहीं यार, कुछ तो आंसर निकल जाएगा, मेरे को तो ऐसा लगता है।
चलो पहले स्पैंड निकालते हैं। अगर स्पैंड निकालते हैं तो हमें ना टोटल डेटाबेस का साइज निकालना पड़ेगा। कंप्लीट डेटाबेस टेबल का साइज कितना आएगा? Total table size, total table size कितनी है हमारे पास? 2000 रिकॉर्ड्स हैं और हर एक रिकॉर्ड का साइज है 20-20 बाइट्स का। इसको आपको स्टोर करना है इतना, और इसे हमें स्टोर करना है 512 बाइट्स के ब्लॉक्स पे। 512 बाइट्स के अगर ब्लॉक्स पे स्टोर करना है तो नंबर ऑफ ब्लॉक्स कितने लगेंगे हम निकाल लेते हैं। नंबर ऑफ ब्लॉक्स कितने लगेंगे हम निकाल लेते हैं। 2000 into 20 bytes divided by 512, कितने नंबर ऑफ ब्लॉक्स आएंगे? जो भी नंबर ऑफ ब्लॉक्स आएंगे उसकी सील वैल्यू ले लेना, क्योंकि अगर 5.2 ब्लॉक्स आए मतलब 3 ब्लॉक लगेंगे। निकालो अब, इतना तो कर सकते हो। 2000 into 20, 40,000 divide by 512, 78.125, मतलब 79 ब्लॉक्स आपको लगे। हम्म, ये तो था स्पैंड, क्योंकि हमारे पास हम हर एक बाइट को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, एक एक रिकॉर्ड की बाइट्स को ऊपर नीचे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, किसी भी ब्लॉक में आ सकती है वो। इसलिए हमने पूरे डेटाबेस टेबल को 512 ब्लॉक्स के 512 बाइट के ब्लॉक्स पे डिस्ट्रीब्यूट करने की कोशिश की, 79 ब्लॉक्स हमें लगे। बट अगर अनस्पेंड आया तो अनस्पेंड में हमें यह चेक करना है कि हम हर एक ब्लॉक में कितने, हर एक ब्लॉक के अंदर कितने रिकॉर्ड्स रख सकते हैं, क्योंकि पर ब्लॉक हमें स्पेस वेस्टेज लगेगी। तो हम यहां पे निकालेंगे number of records per block, हर एक ब्लॉक के लिए कितने रिकॉर्ड्स हमें लगेंगे, है ना। तो नंबर ऑफ ब्लॉक्स पर, पर ब्लॉक कितने आएंगे हमारे पास, 512 डिवाइड बाय 20 करो इसको, 20-20 बाइट के कितने आ जाएंगे, 25। फ्लोर वैल्यू लेनी पड़ेगी। क्यों लेनी पड़ेगी फ्लोर वैल्यू? क्योंकि आप यहां पे स्टोर करोगे 20 बाइट, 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 बची हुई बाइट एम्प्टी, तो जो भी पॉइंट में आएगा वो वेस्टेज जाएगा। तो आपके पास 25 ब्लॉक यहां पे आप या 25 रिकॉर्ड आप रख सकते हो, 25 रिकॉर्ड्स आप रख सकते हो। करो 512 डिवाइड बाय 20 करोगे 2.56 आ जाएगा। 512 डिवाइड बाय 20 करोगे 25.6 आ गया। 25.6 का मतलब है कि 25 रिकॉर्ड आप पूरे पूरे रख सकते हो, 0.6 रिकॉर्ड आप नहीं रख सकते। मतलब कि 0.6 रिकॉर्ड को रखने की स्पेस वेस्ट चली जाएगी, 12 बाइट हर एक हर एक ब्लॉक के अंदर वेस्ट जाएगी। ये 12 बाइट का वेस्टेज हर एक ब्लॉक के अंदर रहेगा अनस्पेंड में।
अब ठीक है, मान लेते हैं अगर 25 रिकॉर्ड पर ब्लॉक आ गए तो 2000 रिकॉर्ड्स को रखने के लिए कितना स्पेस लगेगा? Number of blocks to store table कितना हो जाएगा? पूरी टेबल में हमारे पास 2000 रिकॉर्ड्स हैं, 2000 डिवाइड बाय 25 कर दो, 80 ब्लॉक्स। तो स्पैंड में आया 79, अनस्पैंड में आया 80। जैसा कि मैंने कहा था स्पैंड में आपको डेफिनेटली स्पेस ज्यादा लग सकती है फॉर श्योर, है ना। क्यों अनस्पैंड में ज्यादा स्पेस लग सकती है? क्यों? क्योंकि हर एक पर, पर ब्लॉक पे वेस्टेज बहुत ज्यादा होगी। ठीक है, चलिए ओके, अब बात करते हैं कि कैसे हर एक रिकॉर्ड को फास्टर एक्सेस कर सकते हैं। जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि आपके पास 2000 रिकॉर्ड्स हैं, 2000 रिकॉर्ड्स हैं एक पर्टिकुलर टेबल में, इन अ टेबल। ठीक है, अब ये 2000 रिकॉर्ड्स ऑन वेरियस ब्लॉक्स 79, 80, इसी पर्टिकुलर एग्जाम्पल में हमने देखा 80 डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉक्स पे 2000 रिकॉर्ड्स पहले हुए हैं। और मैंने सिर्फ एक क्वेरी लिखी, select star from student table where ID is 3। मुझे 3 आईडी वाले आइटम का पूरा पूरा टेबल का रिकॉर्ड चाहिए, सिर्फ एक रिकॉर्ड, एक रिकॉर्ड। अब उस एक रिकॉर्ड पे को सर्च कहां कहां करोगे? क्या आप सारे 80 रिकॉर्ड्स को सर्च करने जाओगे या 80 अलग-अलग ब्लॉक्स को सर्च करने, सर्च करने जाओगे कि अच्छा मेरा वाला ब्लॉक यहां है क्या? नहीं, रिकॉर्ड ये वाला नहीं है। क्या इसका आईडी मैच हो रहा है कि नहीं? इसका आईडी मैच हो रहा है कि नहीं? क्या आप सारे 80 ब्लॉक्स को एक्सेस करोगे सिर्फ एक छोटी सी रो को एक्सेस करने के लिए? पूरे 2000 रिकॉर्ड्स में आप सर्चिंग करोगे? नहीं। तो फिर आप क्या करोगे? तो फिर आप क्या करोगे, आपको हर एक रिकॉर्ड को यूनिकली डायरेक्टली एक्सेस करने की क्या होनी चाहिए, परमिशन होनी चाहिए, या कम से कम कुछ ग्रुप ऑफ रिकॉर्ड्स को एक्सेस करने की हमारे पास में क्या होनी चाहिए, हमारे पास में एक ऐसी मैकेनिज्म या एक ऐसा प्रोविजन होना चाहिए जिसके थ्रू हम रिकॉर्ड्स पे डायरेक्टली पहुंच पाए कि ये वाला रिकॉर्ड इस ब्लॉक पे मिलेगा, मुझे सारे ब्लॉक्स को एक्सेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर किसी एक स्पेसिफिक ब्लॉक को या एक स्पेसिफिक रिकॉर्ड को आपको एक्सेस करना है फास्टर तरीके से, तो आपको क्या करनी पड़ेगी, इंडेक्सिंग लगानी पड़ेगी।
कैसे इंडेक्सिंग? इस तरीके से कि आप बोल दो रोल नंबर या आईडी नंबर, आईडी नंबर 1 से लेके 6 यहां पे है, 8 से लेके 10 यहां पे है, इस तरीके से, ताकि पता चले कि आपका स्पेसिफिक रिकॉर्ड किस अं-, किस ब्लॉक के अंदर है। जिस ब्लॉक के अंदर है उसी ब्लॉक पे आप एक्सेस करने जाओगे। इट इज एग्जैक्टली सेम कि आपके पास एक बुक है बट उसमें इंडेक्सिंग नहीं है, बुक है इंडेक्सिंग नहीं है। क्या आप बुक के किसी एक टॉपिक पे पहुंच सकते हो? जी हाँ, बट बहुत टाइम लगेगा, बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, एक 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 पेज को पलटाना पड़ेगा कि ये वाला टॉपिक कहाँ है। जैसे मैंने एक डेटाबेस की पूरी बुक आपके लिए लिख दी, आपको दे भी दी, पर उसमें इंडेक्सिंग नहीं है। अगर उसमें इंडेक्सिंग नहीं है तो कैसे एक्सेस करूंगा एक ब्लॉक को, एक पर्टिकुलर चैप्टर को? मैंने कहा कि चलो इसमें से इंडेक्सिंग पढ़ के पढ़ के आना, अब इंडेक्सिंग किस पेज पे है ये सर्च करना पड़ेगा आपको, एक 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 पेज पलटाते पलटाते पलटाते। क्यों करूं? इसके लिए बेहतर नहीं है कि मैं आगे दो पेज की इंडेक्सिंग लगा दूं और जहां जहां पे जो जो चैप्टर है उसका पेज नंबर डायरेक्टली दे दूं। उससे क्या होगा, आप डायरेक्टली उस चैप्टर के पेज पे पहुंच पाओगे। पहले आप सर्च कर लो कि कौन सा चैप्टर आपको एक्सेस करना है। इंडेक्सिंग, आपको इंडेक्सिंग को सिर्फ कहां पे, इंडेक्सिंग चैप्टर को उस पर्टिकुलर इंडेक्स पे, दो पेज के इंडेक्स पे सर्च करना है। कहां है इंडेक्सिंग चैप्टर? यहां पे है। अच्छा, इंडेक्सिंग चैप्टर यहां आ गया, पेज नंबर 231। डायरेक्टली आप 231 पेज पे जा सकते हो, आपको एक एक पेज पलटाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ दो पेज रीड करना है इंडेक्स वाले। तो इंडेक्सिंग क्या करता है? इंडेक्सिंग ये करता है कि आप अगर किसी स्पेसिफिक रिकॉर्ड पे पहुंचना चाहते हो फास्टर तरीके से, तो आपको बहुत सारे ब्लॉक्स को एक्सेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कम ब्लॉक्स में ही एक्सेस करने में काम हो जाएगा अगर आपने इंडेक्सिंग की हुई है तो। सर कैसे करते हैं इंडेक्सिंग? इंडेक्सिंग स्टोर कहां करेंगे, किस तरीके की इंडेक्सिंग होगी, इसके टाइप क्या होते हैं, इन सब का आंसर मिलेगा आपको कल के session में, जिसका टाइटल ही होगा indexing and types of indexing. तो हम आपसे कल मिलेंगे फिर, और कल tomorrow we will be talking about indexing and types. Indexing का टाइप क्या होता है, अलग-अलग टाइप की इंडेक्सिंग होती है, primary indexing, secondary indexing, clustering indexing and all, वो सब हम कल देखने वाले हैं कि कैसे ये काम करती है। ठीक है, अगर आप लोग अभी भी इंटरेस्टेड हैं कि आपको gate 24-25 की प्रिपरेशन करनी है और ये अच्छे से प्रिपेयर करनी है जिसमें आपको कहीं भी भटकने की जरूरत ना पड़े, खुद से बहुत ज्यादा एक्सप्लोर करने की जरूरत ना पड़े और डेडिकेटेड एजुकेटर्स और कोचेस रहें आपके साथ में, ताकि आपको हर चीज जो है खुद से कुछ ज्यादा एक्सप्लोर करने की जरूरत ना पड़े, आप सिर्फ कंटेंट को अंडरस्टैंड करके, रीड करके, लर्न करने पे कॉन्सेंट्रेट करें।
कोड लगाएं VDEEP10 और आ जाएं अनअकैडमी प्लस आइकॉनिक पे, ताकि आपको हम ऑर्गेनाइज कंटेंट और सिस्टमेटिक कंटेंट के थ्रू लर्निंग दे पाएं, एक ऐसा platform प्रोवाइड कर पाएं जहां से आपका काम बहुत बहुत आसान हो पाए। मेरा कोर्स स्टार्ट हो रहा है gate 24-25 के लिए सी और डेटा स्ट्रक्चर का सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर से, और day after tomorrow ninth of November से स्टार्ट हो रहा है ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रैक्टिस कोर्स फॉर gate 23। अगर आप किसी भी गेट के लिए एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं, इनमें से कोई कोर्स आपके लिए लर्न करने के लिए चाहते हैं आपकी उन कोर्सेज को आप लाइव अटेंड करें मेरे साथ में, आ जाइए अनअकैडमी प्लस पे आइकॉनिक पे। आप नो कॉस्ट ईएमआई के थ्रू भी जा सकते हैं, जहां आपको, आपको अलग से कोई एक्स्ट्रा पेमेंट करनी ही नहीं है, बट फिर भी आप पेमेंट जो है इंस्टॉलमेंट के थ्रू कर सकते हैं with no cost EMI. Video अच्छा लगा लाइक जरूर करिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, टर्न ऑन कर लीजिए नोटिफिकेशन। मिलते हैं आपसे अगले session में, तब तक अपना ख्याल रखेंगे। Happy learning, bye bye.